तो दोस्तों ये है new TVS Jupiter 110 BS6 का स्टैंडर्ड वेरिएंट का न्यू ग्लॉसी ब्लू कलर जो कि हाल ही में लॉन्च हुआ है। पहले इसमें आपको ब्लू कलर मैट फिनिश में मिलता था। TVS Jupiter में पांच वेरिएंट आते हैं और 12 से ज़्यादा कलर का ऑप्शन मिलता है। आप देख रहे हैं इसका jupiter का स्टैंडर्ड वेरिएंट। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसके प्राइस, फीचर्स और माइलेज के बारे में। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ इसके फ्रंट से। तो यहाँ पर इसका जो वाइजर है वो आपको ग्लॉसी फिनिश में मिलता है। नीचे की साइड में आपको TVS की ब्रांडिंग मिल जाती है इसकी हेडलाइट के ऊपर, और इसकी जो हेडलाइट है वो आपको फुली एलईडी सेटअप के साथ देखने को मिल जाती है, जैसा कि यहाँ से आप इसकी रोशनी को देख सकते हो। और नीचे की साइड में आपको TVS का थ्री में लोगो और यहाँ पर आपको नंबर प्लेट का ऑप्शन, और नीचे आपको जो एप्रेन के ऊपर आपको एयर का वेंट मिल जाता है। और इसकी जो इंडिकेटर है वो आपको हेलोजन में मिल जाते हैं जो कि येलो कलर के कॉम्बिनेशन में दिए गए हैं। और यहाँ से आप इसके फ्रंट वाले मडगार्ड को देख सकते हो जो कि ग्लॉसी फिनिश में दिया गया है। इसके सस्पेंशन के ऊपर आपको रिफ्लेक्टर और यहाँ पर आपको सिंक्रोनाइज्ड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। इसकी दोनों ब्रेक एक साथ काम करती हैं, आगे और पीछे की। और इसके फ्रंट में आपको नब्बे नब्बे बारह का टायर साइज मिल जाता है और बारह इंच के यहाँ पर आपको ब्लैक कलर के एलॉय व्हील मिल जाते हैं और टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक टाइप के सस्पेंशन मिल जाते हैं। तो अब बात करें इसके मीटर कंसोल की, तो इसमें आपको एनालॉग टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिलता है। यहाँ से आप स्पीड देख सकते हो, यहाँ पर आपको फ्यूल का मीटर और यहाँ पर आपको engine malfunction indication, eco mode और पावर मोड मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको turn signal indication, fuel indication और यहाँ पर आपको मेन हेडलाइट इंडिकेशन की लाइट देखने को मिल जाती है। और इसके साइड की तरफ चलें तो यहाँ पर आपको क्लासिक लुक वाले यहाँ पर आपको साइड मिरर मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको low beam high beam switch, इसी में आपको पासिंग का स्विच और यहाँ पर आपको इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच मिल जाता है। और इसकी दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको इंजन किल का स्विच और नीचे की साइड में आपको सेल्फ का स्विच देखने को मिलता है। तो अब बात करें इसके साइड प्रोफाइल की, तो ये देखने में काफी अट्रैक्टिव और काफी क्लासिक सा लुक इसमें आपको देखने को मिल जाता है। और इसके नीचे की साइड में आपको जो है 150 mm ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है और इसका जो लेग स्पेस एरिया है वो आपको 375 mm का मिल जाता है। और यहाँ पर आपको की पॉइंट और यहाँ पर आपको कैरी हुक मिल जाता है और यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्पेस भी मिल जाता है। और यहाँ पर आपको जो है यूएसबी चार्जिंग का पोर्ट मिल जाता है, आप अपने मोबाइल को यहाँ से चार्ज कर सकते हैं डेटा केबल लगाकर। तो अब चलते हैं इसकी रियर की साइड में, तो यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है पिलियन के लिए। और यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट की डिजाइन को देख सकते हो जिसके ऊपर आपको C V T I B S six की बैजिंग मिल जाती है। और इसके पैनल के ऊपर आपको jupiter का थ्री डी में लोगो देखने को मिल जाता है जो कि इस स्कूटर को काफी ज्यादा अच्छा लुक दे रहा है। और इसके रियर में आपको जो है सिक्स लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी मिलती है जो कि एक्सटर्नल दी गई है। और यहाँ पर आपको एक ग्रैब हैंडल मिल जाता है सिल्वर फिनिश में। और इसका जो टेल लाइट है वो आपको हेलोजन में मिलता है। और इसके जो इंडिकेटर हैं वो भी आपको शार्प टाइप के मिल जाते हैं जो कि हेलोजन में बल्ब में दिए गए हैं। और इसके दूसरी साइड में भी आपको jupiter का थ्री में लोगो देखने को मिल जाता है और यहाँ भी आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। नीचे की साइड में आपको साइड स्टैंड और मैन स्टैंड दिए गए हैं। अब हम इसकी सीटिंग की बात करें तो इसकी जो सीट क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी और काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी की सीट यहाँ पर आपको इस स्कूटर में मिल जाती है। अब मैं इसके बूट स्पेस को ओपन कर लेता हूँ तो इसमें आपको 21 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है और ये जो रेड कलर का दिखाई दे रहा है ये आपको जो है ट्विनिंग पॉइंट मिलता है इस स्कूटर को एडजस्ट करने के लिए। इसके अंडर स्टोरेज में भी आपको एक छोटा सा बॉक्स मिल जाता है जिसमें आप अपना पर्सनल सामान रख सकते हैं, जैसे कि डॉक्यूमेंट, मोबाइल और पर्स। और यहाँ से आप इसकी सीट की चौड़ाई को देख सकते हो, जो कि काफ़ी चौड़ी सीट यहाँ पर आपको इस स्कूटर में देखने को मिल जाती है दोस्तों। और बिल्ड क्वालिटी के हिसाब से जो है इस स्कूटर में आपको कोई भी कमी महसूस नहीं होगी। अब इसके रियर में आपको जो है मिल जाता है नब्बे नब्बे बारह का टायर साइज, इसमें आपको बारह इंच के ब्लैक कलर के एलॉय व्हील और 130 mm की ड्रम ब्रेक दी गई है और three step adjustable type coil spring with hydraulic damper type के सस्पेंशन इस स्कूटर में आपको रियर में मिल जाते हैं। और बात करें इसके इंजन और पावर की तो इसमें दिया है 109.7 सीसी का air cooled four stroke CVTI BS6 fuel injected engine. इसकी मैक्सिमम पावर है 7.47 पीएस की 7000 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 8.4 एनएम का 5500 आरपीएम पर। इसका कर्व वेट है 107 केजी। अब बात करें इसके माइलेज की तो इस स्कूटर में आपको जो है 50 से 55 किलोमीटर पर लीटर का आसानी से माइलेज मिल जाएगा। तो दोस्तों अब मैं आपको इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट के साउंड को नोट करा देता हूँ। तो सबसे पहले हम स्कूटर को स्टार्ट कर लेते हैं। तो स्कूटर जो है वो स्टार्ट हो चुका है। तो अब यहाँ से आप जो है इसके एग्जॉस्ट के साउंड को नोट कर सकते हो। जैसा कि दोस्तों इसका जो एग्जॉस्ट है वो भी काफ़ी यूनिक डिजाइन का दिया गया है। तो यहाँ से आप जो है इसके एग्जॉस्ट के साउंड को नोट कर सकते हो। आपको इसके एग्जॉस्ट का साउंड कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं।
तो
बात करें इसके प्राइस की तो ये TVS Jupiter 110 BS6 का स्टैंडर्ड वेरिएंट है जो कि ग्लॉसी कलर के साथ है और इसकी ऑन रोड कीमत है अट्ठासी हज़ार आठ सौ पचानवे रुपये, eighty eight thousand eight hundred ninety five rupees.
ब्लू।
ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है बंगाल TVS बिराटी शोरूम कोलकाता की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप अपनी सिटी का नाम कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो Dev Mtr चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक कर देना। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।